कहानी के शुरू में हमें बताया जाता है, दो भाइयों ने मिलकर के एक स्कूल बनाया था, जहाँ पर एक तरफ अच्छाई सिखाई जाती थी और दूसरी तरफ बुराई सिखाई जाती थी। मतलब कि यहाँ पर एक स्कूल में अच्छे जादू सिखाया जाता है, दूसरी तरफ Evil मैजिक सिखाया जाता है। और इसीलिए इस स्कूल का नाम school for good and evil था। और ये जिस भी जगह पर ये स्कूल था उसके बाहर ये दोनों ही भाई आपस में जादू से लड़ रहे थे, लेकिन वो लोग आपस में लड़ नहीं रहे थे, बल्कि वो लोग आपस में ही प्रैक्टिस कर रहे थे। इसके बाद हमें बाद में पता चलता है कि जो बुरा जादूगर होता है, जो कि इन दोनों भाइयों में से एक होता है, वो अच्छे जादूगर यानी कि वो अपने अच्छे भाई को अच्छे भाई को नुकसान पहुंचाने की कोशिश करता है और वो जादू इस्तेमाल करता है जो उसे नहीं करना चाहिए था। इसके पास एक अलग ही जादू था जो कि लाल कलर का था, जो कि खून के रंग का था, जिसका इस्तेमाल करने के बाद वो अपने भाई को बहुत ज़्यादा नुकसान पहुंचाता है। और इसी लड़ाई के दौरान यहाँ पर अच्छा वाला भाई बुरे वाले भाई को नीचे गिरा देता है। इसके बाद हमें दो साल बीत जाने के बाद का वक्त दिखाया जाता है, जहाँ पर इंसानों की दुनिया का दिखाया जाता है, जहाँ पर एक सोफी नाम की लड़की अपने डैड के साथ में और उसकी सौतेली माँ के साथ में रहती थी। और सोफी यहाँ पर बहुत ज़्यादा खूबसूरत थी और वो परियों की दुनिया में जाना चाहती थी और वहाँ पर एक प्रिंसेस बनना चाहती थी। और वहीं पर एक और लड़की थी जो कि दिखने में बहुत ज़्यादा बदसूरत थी, उसके बाल चुड़ैलों जैसे थे और इसीलिए शहर में जितने भी लोग होते हैं वो सभी इसे देख करके चुड़ैल बुलाते थे। ये दोनों बिल्कुल ही अपोजिट थी, लेकिन इन दोनों की दोस्ती बहुत ही ज़्यादा गहरी थी। फिर वो दोनों साथ में ही स्कूल जाते हैं। स्कूल जाने के बाद फिर वो एक लाइब्रेरी में जाते हैं, एक दुकान में, जहाँ पर सोफी परियों और प्रिंसेस वाली किताबों को खरीदती है, जबकि इसकी दूसरी सहेली भूतों और चुड़ैलों वाली किताब खरीदती है। और यहाँ पर वो किताब घर के ओनर उसे वही जादुई किताब देती है, उसे जादुई स्कूल की किताब देती है जिसका नाम होता है the school of good and evil. इसे देखने के बाद सोफी पूछती है कि ये स्कूल आखिर कहाँ पर है। फिर वो दुकानदार कहती है कि मैं इसके बारे में नहीं जानती और शायद इसके बारे में और भी किसी को पता हो। वो दुकानदार कहती है या तो ये स्कूल इसी दुनिया में होगा या फिर किसी और ही दुनिया में होगी। और इस कहानी की भी शुरुआत इसी स्कूल से हुई थी। अक्सर जो हम कहानियाँ पढ़ते हैं वो सारी चीज़ें यहीं पर ली जाती हैं। मगर यहाँ पर सोफी की दोस्त यकीन नहीं करती कि ऐसा कुछ होता भी है। फिर वो दुकानदार बताती है कि यहाँ पर कुछ सालों पहले उसी स्कूल के भूत एक लड़के को उठा करके ले गए थे, जिसका आज तक कुछ भी पता नहीं चल पाया है। अब सोफी स्कूल के बारे में इतना कुछ सुनने के बाद वो उस स्कूल में जाना चाहती थी। इसके बाद वो एक खत लिखती है और उस खत को लिखने के बाद वो एक पेड़ पर लगा देती है, जिसके नीचे वो अपना और अपनी दोस्त का नाम भी लिख देती है।
और अब इस बारे में वो अपनी दोस्त को भी बताती है, मगर उसकी दोस्त मना कर देती है और उसकी दोस्त बोलती है कि सोफी तुम वहाँ जाकर के आखिर क्या करोगी। मगर सोफी कहती है कि मैं वहाँ पर जाना चाहती हूँ। फिर उसी दिन वो रात में उसी जगह पर आती है जहाँ पर उसने खत लगा करके रखा था और फिर उसका पीछा करते हुए उसकी दोस्त भी वहाँ पर पहुँच जाती है। फिर वहाँ पर एक बहुत बड़ा मॉन्स्टर आ जाता है और सोफी को पकड़ करके अपने साथ ले जाता है। और यहाँ पर सोफी की दोस्त भी उसका पीछा कर रही थी। उसके बाद एक बहुत बड़ा बाज आता है और दोनों को पकड़कर अपने पंजे में ले जाता है। अब वो बाज यहाँ पर सोफी को बुराई के स्कूल में और उसकी दोस्त को अच्छाई के स्कूल में छोड़ देता है। अब सोफी वहाँ के एक वुल्फ्स गार्ड से कहती है कि मैं यहाँ पर गलती से पहुँच गई हूँ और वो कहती है कि मुझे तो अच्छाई वाले स्कूल में जाना चाहिए था। इसके बाद सोफी अंदर जाने के बाद एक लेडी से शिकायत भी करती है इसके बारे में और वो लेडी यहाँ की प्रिंसिपल थी। और वो प्रिंसिपल बताती है कि हमसे कभी भी कोई भी गलती नहीं होती। और वो लेडी कहती है कि जो भी जिस इंसान की जगह होती है वो वहीं पर पहुंचता है। और वहीं सोफी की दोस्त अच्छाई वाले स्कूल में थी, जिसे देखने के बाद वहाँ पर कुछ लड़कियाँ उसका मजाक उड़ाने लगती हैं। वो लोग कहते हैं कि तुम्हारे बाल तो बिल्कुल चुड़ैलों जैसे हैं और तुम्हारे कपड़े तो देखें, हमें लगता है कि तुम यहाँ पर गलती से आ गई हो। और तभी कुछ परियाँ आती हैं और सोफी के दोस्त को प्रिंसिपल के पास लेकर के जाते हैं। फिर सोफी की दोस्त कहती है कि मैं यहाँ पर नहीं आना चाहती थी, यहाँ पर तो मेरी दोस्त आना चाहती थी। इसके बाद यहाँ की भी प्रिंसिपल कहती है कि हमारे बाद से कभी भी कोई भी गलती नहीं हो सकती और यहाँ पर कभी भी नेवर नहीं आ सकते। और तभी हमें पता चलता है कि सोफी की दोस्त का नाम होता है जिसका नाम अगेता था। वो कहती है कि मुझे नेवर का मतलब नहीं पता, तो क्या आप मुझे बता सकते हैं कि आपने अभी भी जो कहा उसका क्या मतलब है। फिर यहाँ पर वो प्रिंसिपल बताती है कि जो बच्चे बुराई के स्कूल में जाते हैं उन्हें नेवर कहा जाता है क्योंकि वो लोग कभी भी खुश नहीं होते हैं, और जो बच्चे अच्छाई के स्कूल में जाते हैं उन्हें एवर कहा जाता है, जो हमेशा खुश रहते हैं। और अब सब बच्चों को एक हॉल में जमा किया जाता है जहाँ पर एकेता ने एक बहुत भारी ड्रेस पहन लिया था, जहाँ पर सोफी ने बिल्कुल ही सादा और काला ड्रेस पहना हुआ था। हम यहाँ पर देखते हैं कि उन दोनों की पसंद बिल्कुल ही अलग थी, लेकिन उन्हें कुछ और ही पहनना पड़ रहा था यहाँ पर तो। पर बुराई के स्टूडेंट तो सादा ही कपड़े पहनते थे, जबकि अच्छे अच्छाई वाले जो स्टूडेंट होते हैं वो बहुत ही अच्छे कपड़े पहनते थे। यहाँ पर जो अच्छे मैजिक वाले स्टूडेंट होते हैं वो जादू दिखाते हैं और तभी यहाँ का प्रिंस भी आ जाता है, पर इस प्रिंस को एक बुरा स्टूडेंट चैलेंज करता है और उस प्रिंस को नीचे गिरा देता है। और तभी उस प्रिंस की नज़र सोफी और एगेता पर पड़ती है, लेकिन वो किसी दूसरी लड़की के पास जाकर के बैठ गया था। और अब यहाँ पर स्कूल के हेड आते हैं और ये वही हेड होते हैं जो कि अपने दूसरे भाई को मार दिए थे वहाँ पर। इस कहानी के शुरू में हमने जो देखा था, जो बुरा था वो मर चुका था और जो अच्छा था वो जिंदा बच चुका था, और ये वही होते हैं। और यहाँ पर ये जो प्रिंस होता है वो इन्हीं का बेटा होता है। और यहाँ पर ये कहते हैं कि सभी को दिल लगा करके पढ़ना होगा और तुम्हें अच्छे अच्छे नंबर लाने होंगे।
और जो भी अच्छा होगा उसी के बारे में कहानी लिखी जाएगी और उसे इंसानों की दुनिया तक पहुंचाया जाएगा। लेकिन तभी यहाँ पर एगिता और सोफी कहते हैं कि अगर कोई गलती से किसी गलत जगह में आ गया हो तो। यहाँ पर वो हेड कहते हैं कि नहीं, ऐसा कभी नहीं हो सकता, हमसे कभी भी गलती नहीं हो सकती। ये कहने के बाद वो यहाँ से चले जाते हैं। अब रात के समय हम देखते हैं कि एगेथा अपनी दोस्त सोफी से मिलने के लिए उसके बुरे, बुरे स्कूल में जा रही होती है। वहाँ पर ये दोनों ही स्कूल के प्रिंसिपल्स को बातें करते हुए सुनती हैं। उनके जाने के बाद वहाँ पर बुराई के स्कूल का हेड आ जाता है, जो कह रहा था कि सोफी अब मेरी है और ये वही था जिसने कि बुराई का स्कूल बनाया था और इसके पास वही खून का जादू भी था जो कि हमने कहानी के शुरू में देखा था। और हमें यहाँ पर पता चलता है कि वो वहाँ पर मरा नहीं होता है, वो तो जिंदा होता है। और ये ऐसा कैसे हो गया, ये हमें आगे पता चलेगा इस कहानी में। जब अगीता वहाँ पर पहुँच गई थी जहाँ पर कि उसकी सहेली सोफी थी, तभी वो देखती है सोफी को उसके साथ वाली लड़कियाँ तंग कर रही थी और उसके बाल काटने की भी कोशिश करती हैं, मगर इधर सोफी खुद को बचा लेती है और उल्टा उस लड़की के साथ में ही बहुत ही बुरा सलूक करने लगती है। और फिर सोफी अपनी दोस्त एगिता को देख लेती है और आप दोनों मिलकर के वो लोग एक जगह पर जाते हैं, लेकिन वहाँ पर कोई भी नहीं होता है। लेकिन वहाँ पर जाने के बाद वो लोग देखते हैं कि वहाँ पर एक किताब और एक पेन था और वहीं पर अच्छाई के स्कूल के हेड पहुँच जाते हैं और उनसे कहने लगते हैं कि तुमसे पहले यहाँ पर और कोई भी नहीं पहुँचा, तुम दोनों तो बहुत ज़्यादा खास हो, तो फिर तुम लोग यहाँ से क्यों जाना चाहते हो? फिर सोफी कहती है कि मैं नहीं जाना चाहती, वो तो ये जाना चाहती है, मैं तो बस गलत स्कूल में आ गई हूँ, मुझे अपनी पुरानी ज़िंदगी बिल्कुल अच्छी नहीं लगती। लेकिन यहाँ पर एगिता सोफी को भी अपने साथ में ले जाना चाहती थी। फिर यहाँ पर एगिता उस हेड से पूछती है कि क्या सिंड्रेला और स्नो वाइट्स ये जितने भी कहानियाँ हैं, क्या ये सारी कहानियाँ सच्ची हैं? फिर वो हेड कहता है कि हाँ बिल्कुल, ये सारी कहानियाँ सच हैं और वो सभी लोग यहीं पर पढ़ते थे। इसके बाद वो सोफी से कहता है, अगर तुम अच्छे स्कूल में आने के काबिल होती तो हमारा बाज तुम्हें हमारे अच्छे स्कूल में भेजता, ना कि बुरे स्कूल में। फिर सोफी कहती है कि मैं अच्छी हूँ, प्यारी हूँ और सुंदर हूँ, इस यही तो अच्छाई चीज़ है। और फिर उसकी दोस्त अकीता कहती है, उसके लिए सच्चा प्यार चाहिए और जब तुम ये ढूंढ लोगी तब तुम अच्छाई वाले स्कूल में आ जाओगी। इसके बाद हेड यहाँ पर उन दोनों को अपने क्लासेस में भेज देता है। जब अगेथा अपने क्लास में थी तब वहाँ पर उनके साथ वाली लड़कियाँ उनसे कहने लगती हैं, अगर तुम क्लास में तीन बार टेस्ट में फेल हो गई तो तुम्हें इस स्कूल से निकाल दिया जाएगा। फिर एगेथा खुश होकर के कहती है, क्या वाकई में ऐसा सच में मुझे निकाल दिया जाएगा? तब तो अच्छी बात है। फिर वहाँ पर आसपास के लोग कहते हैं कि तुम्हें इतनी ज़्यादा खुश होने की ज़रूरत नहीं है, निकालने का मतलब यहाँ पर तुम्हें घर भेजा नहीं जाएगा, बल्कि तुम्हें यहाँ पर किसी मॉन्स्टर में बदल दिया जाएगा।
यहाँ पर टीचर आ जाती है और टीचर का कहना होता है कि अब तुम्हारी स्माइल का टेस्ट लिया जाएगा, अगर तुम अच्छे स्माइल कर पाई तो तुम इस टेस्ट में पास हो जाओगी और अगर तुमने अच्छा स्माइल नहीं किया तो तुम इस टेस्ट में फेल हो जाओगी। और तभी हम देखते हैं कि यहाँ पर एगेथा अच्छा स्माइल नहीं कर पाती है और इसीलिए वो इस टेस्ट में फेल हो जाती है। और उधर सोफी वहाँ पर उसकी बदसूरती का टेस्ट हो रहा था, वहाँ पर भी वो फेल हो जा रही थी क्योंकि वो तो खूबसूरत थी। जब ये लोग आपस में फिर मिलते हैं तब यहाँ पर अगेथा वहाँ के राजा के बारे में बताती है, लेकिन यहाँ सोफी का दिल तो यहाँ के प्रिंस पर आ चुका था, जो कि यहाँ के हेड का बेटा था। सोफी अपनी दोस्त अगेथा को एक खत देती है और वो कहती है कि ये मेरी तरफ से प्रिंस को दे देना। और अब अगेथा जंगल की क्लास के लिए जा रही थी और उसी तरफ वो सोफी का खत प्रिंस को दे करके वहाँ से चली जाती है। अब जंगल के क्लास में उनका टीचर उनको बहुत ही खूबसूरत फूल दिखाता है, जो कि असल में बहुत ज़्यादा खतरनाक थे। और यहाँ पर उनका टीचर उन्हें स्केयर क्रो भी दिखाता है, जो कि खेतों में लोग रखते हैं कौवों को डराने के लिए या कोई भी पंछी को डराने के लिए, जो कि इंसान जैसा पुतला होता है। और फिर उनके टीचर बताते हैं कि ये रात में ज़िंदा हो जाते हैं। और तभी हम देखते हैं कि एक लड़के को वो फूल काट लेता है, जिसके बाद वो लड़का वहाँ से डर करके भाग जाता है और ये लड़का तीसरी बार फेल हो चुका था। और फिर अगेथा भी उस लड़के का पीछा करने लगती है और इसके बाद वो देखती है कि वो लड़का एक जगह जा कर के खड़ा हो जाता है और उसके चारों तरफ एक गोल गोल तूफान आ जाता है और वो उस तूफान के बीच में से गायब हो जाता है, जिसे देखने के बाद अगेथा बहुत ज़्यादा डर जाती है। उधर सोफी को भी क्लास में एक लड़की तंग कर रही थी और यहाँ पर टीचर भी उसे नहीं रोकती क्योंकि ये बुराई का स्कूल था और बाकी सभी को देख करके मज़ा आ रहा था। और तभी वो लड़की अपने टैटू में से एक ड्रैगन निकालती है, जो ड्रैगन फिर सोफी पर हमला कर देता है, उसे परेशान करने लगता है और वो ड्रैगन उसे मारने की कोशिश करने लगता है। और यहाँ पर सोफी कुछ भी नहीं कर पाती है, बस वो अपनी जान बचाने के लिए इधर उधर भाग रही थी। और तभी वहाँ पर बहुत सारी मधुमक्खियाँ आ जाती हैं और वो सभी मधुमक्खियाँ उस ड्रैगन को पूरी तरीके से कवर कर लेती हैं, जिसकी वजह से जिसने भी उसे बुलाया हुआ होता है उसका भी दम घुटने लगता है। फिर सोफी उसे मना करने लगती है और फिर वो रुक जाता है वो मधुमक्खियों वाला। फिर हम देखते हैं कि ये मधुमक्खियों वाला और कोई नहीं बल्कि बुराई स्कूल का हेड होता है, जिसके पास वही खून वाला जादू था। फिर सोफी को जल्दी से प्रिंसिपल यहाँ से ले जाती है। फिर सोफी पूछने लगती है कि आखिर ये कौन था। इसके बाद उसके टीचर हेड के बारे में बताने लगती है और इसके बाद कहने लगती है कि तुम बहुत ज़्यादा ताकतवर हो। और सोफी कहती है कि मुझे ताकतवर नहीं बनना, मैं तो बस एक अच्छे स्कूल में जाना चाहती हूँ, मुझे तो बस अच्छे स्कूल में जाना है। दूसरी तरफ हम अच्छाई के प्रिंसिपल को देखते हैं। उसके प्रिंसिपल कह रही होती है कि अच्छाई हमें हमेशा बचाती है। और तभी अगेथा उस लड़के के बारे में पूछती है जो कि जंगल में से गायब हो चुका था। फिर वो प्रिंसिपल कहती है कि ये इस स्कूल का रूल है और ये कहने के बाद उसे चुप करा देती है।
और फिर उसके प्रिंसिपल कहती है कि इस नहर में एक एक मछली है जो कि आप सभी की ख्वाहिशों को पूरा कर सकता है, तो जिसकी भी जो भी ख्वाहिशें हैं जो भी ख्वाहिशें हैं वो आप सभी लोगों से बता सकते हो। फिर जब अगिता की पारी आती है तो वो ये विश मांगती है कि जो लोग भी अपने घर जाना चाहते हैं वो चले जाएं। और फिर वो जो मछली होती है वो एक लड़की में बदल जाती है और वो कहती है कि आज तक किसी ने भी ये नहीं मांगा जो तुमने मांगा है। तुमने बिल्कुल वही चाहा जो मैं चाहती थी और इसीलिए तुमने मुझे जादू से आज़ाद कर दिया, मुझ पर जो जादू टेस्ट में फेल होने की वजह से किया गया था। और ये कहने के बाद वो गायब हो जाती है। और फिर इसके बाद वो वही बाज आता है जो कि इन दोनों को यहाँ पर लेकर के आया था। जब यहाँ पर अगिता उसे देखती है तो समझ जाती है कि ये वही लड़का है और अब उसे एक बाज बना दिया गया था। इसके बाद वो प्रिंस आता है। प्रिंस आने के बाद उस पर तलवार से हमला करता है, ये समझकर कि शायद ये अगिता को मारने वाला है। फिर गुस्से में अगिता प्रिंस के मुंह में मुक्का मारती है कि उसने आखिर बाज को क्यों मार दिया। फिर प्रिंसिपल से कहती है कि तुम इस चीज़ को अच्छाई कहती हो, ये तो कोई भी अच्छाई नहीं है, बल्कि ये तो बुराई से भी बदतर है। जिसके बाद वो सोफी से भी मिलती है और फिर सोफी बताती है कि मैंने बुराई के हेड को देखा है। फिर अगीता कहती है कि हाँ मैंने भी देखा है। और तभी पीछे खड़ा प्रिंस इन दोनों की बातें सुन लेता है और अब अगीता उन्हें अकेला छोड़ करके वहाँ से चली जाती है। फिर प्रिंस उनके खत की तारीफ करता है और तभी बुराई का वुल्फ गार्ड करके सोफी को ले जाता है, जहाँ पर बुराई की प्रिंसिपल उसके बाल काट देती है। इसके बाद उसे एक कमरे में बंद कर दिया जाता है, जहाँ पर जब वो शीशे में देख रही होती है तभी पीछे से बुराई का हेड आ जाता है। फिर उसे भड़काने लगता है कि तुम्हारे अलावा यहाँ पर और कोई भी नहीं है और इसलिए अब तुम मुझ पर भरोसा कर सकती हो। जिसके बाद अब सोफी भी उसकी बातों में आ जाती है और फिर सभी को एक पेन के जरिए जादू बांटा जा रहा था। और तभी वहाँ पर सोफी बहुत ही स्टाइल से वहाँ पर आती है और जादू लेकर के वहाँ से चली जाती है और सभी उसको देख रहे थे। और अब सोफी ने उन लड़कियों को भी अपना दोस्त बना लिया होता है जो उसे परेशान करती थी। फिर यहाँ पर अगीता बताती है कि अगर तुम्हें प्रिंस का दिल जीतना है तो उसके लिए केवल खूबसूरत होना काफ़ी नहीं है, तुम्हें वो सब करना होगा जो मैं कहती हूँ। अगले दिन सोफी प्रिंस के पास जाती है जो कि तीर मारने की प्रैक्टिस कर रहा था। फिर यहाँ पर प्रिंस बताता है कि बुराई के स्टूडेंट कभी भी सही निशाना नहीं लगा सकते, मगर यहाँ पर सोफी निशाना लगा लेती है और ये देखने के बाद प्रिंस बहुत ज़्यादा हैरान था। असल में वो निशाना अगिता के जादू की वजह से लगा था। और अब प्रिंस अपनी रानी बनाने के लिए अगिता को अगिता को नहीं सोफी को चुन लेता है। मगर यहाँ पर यह बात किसी को भी अच्छी नहीं लगती। फिर यहाँ पर अगीता कहती है कि जो सच्चा प्यार करता है वो कभी दूर नहीं होता। फिर वहाँ के जो मास्टर होते हैं, जो हेड होते हैं, वो कहते हैं कि इस बात का पता तो तब चलेगा जब हम लोग जंगल में इन दोनों को अलग अलग छोड़ देंगे, और अगर इन दोनों ने एक दूसरे को उस जंगल में ढूंढ लिया तो इनका प्यार सच्चा है और फिर हम भी इन दोनों को कभी अलग नहीं करेंगे। और अब रात में इन दोनों को ही जंगल में छोड़ दिया जाता है।
लेकिन सोफी को उस जंगल के बारे में तो कुछ भी नहीं पता होता है और वो उन खूबसूरत फूलों के पास चली जाती है जो कि वो काटने लगते हैं। उसके डर से अब स्केयर क्रो के पास पहुंच जाती है और अब वो रात में जिंदा हो चुका होता है। और तभी वहाँ पर अगीता अपनी दोस्त को मदद करने के लिए आ गई थी एक बर्ड में बदल करके। और तभी वहाँ पर उन्हें प्रिंस की आवाज़ आती है और अब अगीता खुद छुप जाती है और सोफी को उसके पास में भेज देती है। लेकिन अब उस स्केयर क्रो की वजह से प्रिंस की जादुई तलवार नीचे गिर चुकी होती है। अब स्केयर क्रो प्रिंस को बहुत ज़्यादा मार रहा था। अगीता यहाँ पर सोफी को इशारा करती है कि तलवार उठाओ और प्रिंस को दो, लेकिन वो डर की वजह से कुछ भी नहीं करती, वो बस छुपी हुई रहती है वहाँ पर। और अब जब प्रिंस वहाँ पर मरने वाला था तब अगीता खुद वहाँ पर आ जाती है उसे बचाने के लिए और उसकी तलवार उठा करके उसे दे देती है, जिसके बाद वो उस स्केयर क्रो को मार देता है। प्रिंस यहाँ पर सोफी पर बहुत गुस्सा करता है कि उसने उसकी जान नहीं बचाई और यहाँ पर सोफी उल्टा ही अगीता पर नाराज़ हो रही थी और अब वो भी वहाँ पर छोड़ करके चली जाती है। इसके बाद अगीता वापस आ जाती है। फिर वापस आने के बाद यहाँ पर उसके प्रिंसिपल उसे बहुत ज़्यादा डांट रही होती है और वो कहती है कि क्या तुम्हें अपनी दोस्त पर भरोसा है? फिर वो कहती है कि नहीं, पर मेरा तो ये मानना है कि सभी इंसान ही बुरे होते हैं। उधर सोफी बहुत ज़्यादा गुस्से में थी। बुराई का हेड उसे शीशे में उसकी दोस्त को दिखाता है जो कि ये कह रही होती है कि सोफी बहुत ज़्यादा बुरी है, लेकिन वो उसको पूरी बात नहीं दिखाता। जिसके बाद सोफी को बहुत ज़्यादा गुस्सा आता है और अब वो बुराई के बस में थी और अब उसे अपना खून वाला जादू भी दे देता है जो कि सबसे ज़्यादा खतरनाक था। और अब प्रिंसिपल उसके पास आती है तो यहाँ पर सोफी उन्हें भी सुनाने लगती है और फिर हमें ये पता चलता है कि यहाँ की जो प्रिंसिपल होती है ये वही होती है जो कि उसके शहर से 20 साल पहले गायब हो चुकी थी, जिसके बारे में वो शॉपकीपर बता रही थी। और अब वहीं अच्छाई के स्कूल में प्रिंस अब अगीता को अपनी रानी चुन लेता है और वहीं अब सोफी आती है जो कि अब एक चुड़ैल बन चुकी थी और अब उसका चेहरा भी बहुत ही बदसूरत और खौफनाक हो चुका था और ये सभी उस खून वाले जादू की वजह से होता है। और कहती है कि तुम्हारी रानी तो मैं ही बनूंगी। और ये कहने के बाद वो वहाँ से चली जाती है। और फिर वो जाते जाते सोफी सभी गार्ड्स और सभी टीचर्स को और डॉल्स में बदल दिया होता है। ये सब देखने के बाद बचे हुए जितने भी लोग होते हैं वो सभी बुराई के स्कूल पर हमला करने के लिए चले जाते हैं, लेकिन यहाँ पर सोफी आकर के उन्हें रोक लेती है अपने जादू की मदद से और उन पर ही उल्टा हमला कर देती है। और यहाँ पर जो भी बुराई के स्टूडेंट थे वो अब खूबसूरत होने लगे थे और अच्छाई के स्टूडेंट में बदल रहे थे, जबकि अच्छाई वाले अब बुराई में बदल रहे थे और अब वो लोग बदसूरत हो जाते हैं। और यहाँ पर सभी स्टूडेंट के दौरान लड़ाई होना शुरू हो जाती है और अगीता अब यहाँ पर सोफी के पास जाती है और उसे रोकने की कोशिश करती है और उसे कहती है कि प्लीज़ ऐसा मत करो, प्लीज़ रुक जाओ। और तभी वहाँ पर सोफी एक कमरे में जाती है जहाँ पर वही किताब और पेन था। वो यहाँ पर अच्छाई के हेड को मारने के लिए आई थी और तभी वो देखती है कि जो अच्छाई का हेड होता है वो अब बुराई के हेड में बदल जाता है। और अब वो बुराई का हेड कहता है, मैं तो शुरू से ही जिंदा था, जब मैं ऊंचाई से गिरा तब मैं वापस आकर के अपने भाई को मार दिया था।
और उसकी जगह ले ली थी, जैसा कि हमने कहानी के शुरू में देखा था। और फिर इसके बाद वो फिर सोफी को अपने काबू में कर लेता है। फिर सब कुछ यहाँ पर तबाह होने लगता है। फिर सोफी कहती है कि इसे रोको। सोफी कहती है कि मैं सबको मारना नहीं चाहती थी, इसे रोको। और तभी वहाँ पर एगिथा आ जाती है, जिसके बाद वो बुराई का हेड कहता है कि ये अब मेरी है, अब तुम इसे कहीं भी नहीं ले जा सकती। फिर अगेथा कहती है कि तुम मेरे दोस्त को मेरे होते हुए कुछ भी नहीं कर सकते। और तभी बुराई का हेड उस पर जादुई पेन से हमला करने लगता है। और फिर उसके आगे में सोफी आ गई थी, जो पेन उसे लग जाता है। यहाँ पर सोफी और बुराई के हेड का जादू एक ही था, इसलिए जब सोफी को वो पेन लगता है तो वो जख्मी हो जाती है और फिर उन दोनों का जादू अलग हो जाता है। और फिर वहाँ पर प्रिंस भी आकर के मारने लगता है, मगर यहाँ पर वो उल्टा उस पर ही हमला कर देता है, जिसके बाद प्रिंस भी दूर जाकर के गिरता है। मगर सोफी अपने जादू से उसकी तलवार उसे दे रही थी, जिस तलवार को अब कूद करके अगेथा पकड़ लेती है और अब बुराई के हेड को मार देती है। और अब सोफी भी मर गई थी, जिसे देखने के बाद अगेथा भी बहुत रोती है। लेकिन जब उसकी आंखों उसके जख्म पर गिरते हैं तो वो अब दोबारा जिंदा हो जाती है, जिसे देखने के बाद वो अब बहुत खुश होती है। और इसके बाद यहाँ पर अच्छाई और बुराई दोनों ही मिल जाते हैं और वो लोग सभी एक दूसरे के साथ में हंसी और खुशी से रह रहे थे। और तभी वहाँ पर एक जादू से रास्ता खुल जाता है, जो कि उनके घर का रास्ता था। फिर अगेथा कहती है कि तुम सोफी प्रिंस के पास रुको और मैं घर जाती हूँ। लेकिन सोफी कहती है कि नहीं, हम दोनों ही इकट्ठे जाएंगे। और अब ये दोनों वापस से अपनी दुनिया में आ चुकी होती हैं और ये लोग दोबारा से अपनी पुरानी जैसी ज़िंदगी को जीने लगती हैं, मगर अब इनके पास जादू होता है। फिर एक दिन यहाँ पर प्रिंस का तीर आकर के इंसानी दुनिया के पेड़ में लग जाता है, जिसके बाद आवाज़ आती है कि अगेथा अब मुझे तुम्हारी ज़रूरत है। और इसी के साथ में ये कहानी यहीं पर एंड हो जाती है।